Hello everyone and welcome back once again. देखिए, आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो आपकी Class 11 की English की जो Hornbill book है इसका एक लास्ट चैप्टर है विच इज Silk Road. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर की समरी डिस्कस करेंगे। So let's start with an introduction. This chapter has been written by a famous geographer and writer Nick Middleton. तो बेसिकली ये आपको राइटर का नाम, ये राइटर बता रखे हैं कि निक मिडल्टन के द्वारा लिखा हुआ ये एक खूबसूरत सा चैप्टर है। एक्चुअली जो निक मिडल्टन है वो एक फेमस जियोग्राफर हैं और एक राइटर भी हैं, मतलब जो अर्थ को स्टडी करते हैं, डिफरेंट जियोग्राफिकल लोकेशंस में घूमते हैं, तो इसलिए उसी ट्रेवल, उसी जर्नी के आधार पर उन्होंने ये बेसिकली ये चैप्टर लिखा है। In the chapter, the author travels to Mount Kailash, exploring the Himalayan belt in Tibet. Since he explored the ancient silk routes, the chapter is titled as Silk Road. तो देखो बेसिकली यहाँ पर आपको क्या बताया गया है कि जो निक मिडल्टन हैं, जो कि ऑथर हैं, वो कैलाश पर्वत की तरफ ट्रेवल करते हैं, हिमालयन बेल्ट के थ्रू गुजरते हैं वो, और बेसिकली जिस रूट के थ्रू वो गुजरते हुए माउंट कैलाश तक जाते हैं वो जो रूट है वो एंशिएंट, मतलब पुराने जमाने में सिल्क का व्यापार करने के लिए उसी रूट का इस्तेमाल किया जाता था। तो इसीलिए इस चैप्टर का जो टाइटल है वो भी Silk Road दिया गया है। So let's start with the description. देखते हैं कि इस चैप्टर में हमें क्या जिक्र कहा गया है। The writer undertakes the journey to Mount Kailash to complete the Kora. कोरा का मतलब क्या होता है? कोरा का मतलब होता है परिक्रमा करना। तो जो राइटर हैं यानी कि निक मिडल्टन हैं, वो ये जर्नी स्टार्ट करते हैं, ये यात्रा स्टार्ट करते हैं कि वो माउंट कैलाश के पर जाएँगे और माउंट कैलाश के चारों तरफ इर्द गिर्द एक कोरा मतलब एक परिक्रमा पूरी करेंगे। He begins his journey from a place called Rabu. तो एक जगह है राबू, वहाँ से वो अपनी इस यात्रा की शुरुआत करते हैं। There a lady Lamho presented him a long sleeved sheep skin coat to protect him from cold. तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर एक लेडी है जिसका नाम लम्हो है, जो कि उन्हें एक गिफ्ट देती हैं, और वो गिफ्ट क्या होता है, वो शीप स्किन का कोट होता है, मतलब एक कोट होता है हम कह सकते हैं, जो कि हमें ठंड से बचाएगा। तो उन्होंने वो उसे गिफ्ट किया था, मतलब उन्होंने राइटर को वो गिफ्ट किया था। नेक्स्ट क्या बताते हैं, he continued his journey with a guide named Setan. तो बेसिकली उन्होंने अपनी जो यात्रा की शुरुआत की, साथ में उन्होंने एक गाइड भी लिया जिसका नाम सीटैन था।
They took a shortcut which took them across open plains where they saw gazelles grazing grasses. तो बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ कि उन्होंने एक शॉर्टकट लिया जो कि उन्हें सीधा कहाँ ले गया, खुले मैदानों में ले गया, और वहां पर उन्होंने कुछ गैजल्स, मतलब सॉर्ट ऑफ एनिमल है, लाइक जैसे बारहसिंगा होता है वो एनिमल है, तो वो वहां पे ग्रास ग्रेज कर रहे थे, चर रहे थे, उन्होंने वो देखा। देन उनका सामना किससे हुआ, मतलब उनके सामने कौन आया, wild ass. They came across wild ass, तो कुछ डंकीज भी उनके सामने आए। Then they saw herd across the grassy land, फिर उन्हें एक झुंड सा एनिमल्स का दिखाई दिया जो कि ग्रासी लैंड पर भाग रहा था। They saw Tibetan mastiff a huge dog, तो मैस्टिफ नाम का ये आपको एक प्रजाति बता रखी है जिस बड़े बड़े डॉग होते हैं। तो यहाँ बताते हैं कि टिबेटन मैस्टिफ बड़े बड़े डॉग भी उन्होंने देखे जो कि क्या कर रहे थे, they were guarding the dark tents of nomads. After some time hilly area started. तो बेसिकली वो डॉग्स क्या कर रहे थे, वो डॉग तो जो नोमेड्स के टेंट थे उनकी रखवाली कर रहे थे। नोमेड्स बेसिकली वो लोग होते हैं जिनका कोई परमानेंट घर नहीं होता है, तो जहां भी उन्हें मतलब सॉर्ट ऑफ लाइवलीहुड अपना दिखाई देता होता है तो वहीं पर वो अपना सेटअप कर लेते होते हैं। देन आपको क्या बताया गया है कि हिली एरिया स्टार्ट हो गया कुछ टाइम पीरियड के बाद, जैसे जैसे वो अपनी जर्नी ट्रेवल करते गए। तो at one place there was ice on the way, तो एक समय एक जगह ऐसी आई जहां पर रास्ते में क्या थी, आइस थी, बर्फ थी, स्नो थी। Sitan took some soil and spread it on the snow and they were able to cross the road safely. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कुछ सॉइल ली और वो स्नो पर स्प्रेड कर दी, फैला दी, जिस वजह से वो आसानी से मतलब अपनी गाड़ी को आसानी से उस रोड से पार कर सके। When they reached the top, तो जब वो टॉप पर पहुंच गए तब क्या हुआ, सिटैन चेक्ड दी टायर्स, तो गाड़ी के टायर चेक किए, and they found that atmosphere pressure was causing the fuel to expand. की जो अब देखो वो पहाड़ों से होकर ही गुजर रहे थे, तो इसलिए जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती चली जा रही थी तो उस ऊंचाई का असर फ्यूल पर भी उन्हें दिख रहा था, and the fuel was expanding. Then they continued their journey, लेकिन उन्होंने अपनी यात्रा जो थी वो जारी रखी। They found men with pickaxes and shovels on the other side of the pass. तो मतलब जब वो उस टॉप की मतलब अदर साइड पर पहुंचे, माउंटेन की कह लो कि अदर साइड पर पहुंचे, तो उन्होंने कुछ ऐसे व्यक्ति देखे जिनके पास पिकैक्सेस और शॉवल्स थी। आपको विजिबल हो रही होंगी कि पिकैक्सेस किस तरीके की होती हैं और शॉवल्स किस तरीके के होते हैं। देन नेक्स्ट क्या हुआ, by the afternoon they reached small town of Hor which was on the Main east west highway that followed the old trade route from Lhasa to Kashmir. तो अब बेसिकली यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि दोपहर के वक्त तक वो एक छोटे से कस्बे में पहुँचे जिसका नाम होर था, जो कि जो ओल्ड एंशियंट रूट हुआ करता था ना, सिल्क रूट हुआ करता था, Silk Road हुआ करता था, उसी का ही एक हिस्सा था, उसकी के मेन हाईवे पर था। The writer found the place very dirty. अब जो राइटर हैं उन्होंने बेसिकली क्या पाया कि होर, जो कि एक्चुअली कहा गया था कि बहुत ही अच्छा साफ सुथरा है, लेकिन जब उन्होंने खुद पर्सनली विजिट किया इस जगह को तो उन्हें ये पता चला कि ये बहुत ही ज्यादा डर्टी प्लेस थी। Then they reach Darchen, तो फिर वो आगे फर्दर मूव किया जब उन्होंने तो वो डरचेन पहुँचे। Then क्या हुआ, here the writer suffered a severe cold, तो उन्हें बहुत ज्यादा तेज जुकाम हो गया, सांस भी नहीं ले पा रहे थे। Then क्या हुआ, Tseten took him to the Darchen medical college where a Tibetan doctor gave him some medicine. तो डॉक्टर को मिले वहाँ पर मेडिकल कॉलेज में और उस डॉक्टर ने उन्हें मेडिसिन दी, दवाई दी। The writer had been told that Darchen would be bustling with visitors, but he found no pilgrims there. तो वहाँ पर भी ऐसा ही कुछ कंसेप्ट हुआ जैसे होर को लेकर था कि सुना कुछ और था लेकिन जब एक्चुअली एक्सपीरियंस किया तो कुछ और हुआ। तो यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ है कि सुनने में तो ये आया था कि डरचैन में बहुत सारे विजिटर्स, बहुत सारे पिलग्रिम्स, यात्री मिलेंगे, दिखेंगे, लेकिन इस तरीके का कुछ भी कंसेप्ट वहाँ नहीं था। Here Tseten left him and return to Lhasa. तो यहाँ पर क्या हुआ, सिटैन ने यहीं पर ही उनका साथ छोड़ दिया और वो वापस रिटर्न कर गया। Then the writer met Norbu, और यहाँ पर उनकी मुलाकात, यहाँ पर और क्लैरिफाई करना चाहूँगी कि एक कैफे में उनकी मुलाकात नॉर्बू से हुई, who was a Tibetan and working in Beijing at the Chinese Academy of Social Science in the Institute of Ethnic Literature. तो बेसिकली वो भी एक एकेडमी का हिस्सा थे जो कि हम कहेंगे कि रिसर्च वर्क सॉर्ट ऑफ कर रहे थे। And the writer was glad to find, और जब उसके साथ बातचीत हुई तो जो राइटर हैं, जो निक मिडल्टन है, उन्होंने क्या पाया, he was glad to find that Norbu was also going for Kora. तो नॉर्बू भी कोरा के लिए ही जा रहे थे, मतलब उसने भी परिक्रमा ही करनी थी। Then both of them completed the rest of the journey together. तो बाकी की जो यात्रा थी माउंट कैलाश तक की, वो उन दोनों ने इकट्ठे साथ में ही तय की। So what we can basically conclude from this chapter कि ये जो चैप्टर है वो बेसिकली किस बात पर फोकस कर रहा है, it is focusing on the author's journey through the Silk Road and the problems faced by him while travelling. That's it. तो यही है इस चैप्टर में कि इसमें बेसिकली ऑथर ने वही सिल्क रूट को अपनाया है माउंट कैलाश तक पहुँचने के लिए और किस तरह की उन्हें प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी हैं वाइल ट्रैवलिंग, इन सब बातों का इस चैप्टर में जिक्र है। तो आई होप कि ये जो समरी आपको प्रेजेंट की गई है ये आपको बहुत अच्छी लगी होगी, समझ में भी आई होगी। काइंडली अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। वीडियोस को शेयर करना, लाइक करना और अपने व्यूज कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you so much for watching the video and have a nice day.